मैं हूँ अक्षय चौहान और आज हम जानेंगे छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव रियासत की कहानी। राजनांदगांव रियासत का इतिहास बहुत ही खास है क्योंकि यहाँ पर इस रियासत पर राज करने वाला जो राज परिवार था वो एक एक्चुअली बैरागी महंत परिवार था। अब ये बैरागी महंत कौन होते हैं? तो अगर आप भारत का इतिहास देखें और हिंदू धर्म का इतिहास देखें तो सोलहवीं सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में उत्तर भारत में ये जो वैष्णव संप्रदाय थे, शैवाइट संप्रदाय थे, उनके अखाड़े हुआ करते थे या और या मठ हुआ करते थे। और वो जो मठ के जो हेड होते थे, मठाधीश होते थे, उनको महंत कहा जाता था। और उस समय कैसे होता था कि ये जो मोनेस्टिक एस्टैब्लिशमेंट जिसको हम इंग्लिश में कह सकते हैं, तो ये अलग-अलग उनके मंदिर हुआ करते थे और ये जो महंत थे उनके डिसाइपल्स या चेले हुआ करते थे। और उस समय ये जो मठ और मोनास्टिक एस्टैब्लिशमेंट्स जो थे उन्हें लोग काफ़ी चढ़ावा देते थे बिकॉज़ एक रिलीजियस सिग्निफिकेंस की जगह ये हुआ करती थी। उसकी वजह से काफ़ी उनके पास पैसा आता था और ये पैसा फिर उस उस समय जो अगर आप देखें तो बैंकिंग और बैंकिंग तो होता नहीं था, तो ये जो मठ और अखाड़े हैं ये व्यापारियों को, अलग-अलग राजाओं को पैसा हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन दिया करते थे। और दूसरी इंटरेस्टिंग बात ये है कि क्योंकि ये सन्यासीज थे, फाइटिंग वॉरियर सन्यासीज थे, तो ये अलग-अलग राजाओं के लिए युद्ध में भी जाते थे for a fee, so they were also mercenaries. तो ये अगर आप सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी का काल देखें तो कच्छ से लेकर बंगाल तक और जो रोहिलखंड एरिया है वहाँ से लेकर लिटरली कर्नाटका तक काफ़ी ऐसे ये पावरफुल एस्टैब्लिशमेंट्स महंतों के बने। पर उनमें से एक एक रियासत और एक अपना स्वतंत्र राज बनने वाला ये राज राजनांदगांव का एकमात्र महंत परिवार था। राजनांदगांव जो है वो छत्तीसगढ़ के पहले दुर्ग जिले में हुआ करता था। तो ये जो पूरा एरिया है दुर्ग, राजनांदगांव एंड ऑल, ये आता है दक्षिण कोसला रीजन में और इसके रेफरेंसेस हमें चाणक्य के अर्थशास्त्र में मिलते हैं। हमें ये पता है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे मौर्य राजाओं का राज हुआ करता था। ये जो पूरा एरिया है ये मिनरल्स के लिए इवन मौर्य काल से बहुत ही प्रसिद्ध है। आगे चल के जो मौर्य राजवंश खत्म होने के बाद गुप्त राजवंश का राज हुआ, फिर नागवंशी, सोमवंशी, ऐसे कई कई यहाँ पे डिनेस्टीज़ ने यहाँ पे राज किया। कालाचूरी जो डिनेस्टी है जिनका बड़ा राज फैला हुआ था, ऑलमोस्ट आज का जो महाकोशाल रीजन और छत्तीसगढ़ को मिला के, तो कालाचूरीज ने यहाँ पर राज किया। और जनरली कैसे होता था कि इस पूरे एरिया में, बिकॉज ये एक गोंड रिहायशी इलाका है, गोंड एरिया है, तो यहाँ के आई मीन जो मेन सम्राट होते थे वो कहीं भी रहे, जैसे कि कालाचूरी सम्राट हो या सोमवंशी सम्राट हो, पर लोकल जो राज होता था वो गोंड राजाओं का ही होता था। और ये ऑलमोस्ट अठारहवीं शताब्दी तक यही चला कि यहाँ पे लोकल जो ट्राइबल चीफ्स, हम राजा नहीं कह सकते, ट्राइबल गोंड, राजगोंड ट्राइबल चीफ्स कह सकते हैं, तो उनका राज था। राजनांदगांव का एक्चुअल नाम नंदग्राम था। ये अठारहवीं शताब्दी की बात है। और अठारहवीं शताब्दी की शुरुआत में जो मेन पॉलिटिकल और और कमर्शियल सेंटर था छत्तीसगढ़ का, वो था रतनपुर। और दूर दूर से व्यापारी लोग आते थे रतनपुर, जो साल लकड़ी है और जो फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स है, बिकॉज उस टाइम तो जंगल होता था, तो यहाँ से ट्रेडिंग होती थी पूरे भारत में। यहाँ यहाँ के रतनपुर से फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स जाते थे। तो एक महंत थे, महंत प्रहलाद दास, वो रतनपुर आए और उन्होंने यहाँ पे लकड़ी का व्यापार शुरू किया। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि इवन दो ये महंत हुआ करते थे और इनके मठ हुआ करते थे, बट वो बिजनेस भी किया करते थे, बैंकिंग भी किया करते थे। और इस लकड़ी के व्यापार में महंत प्रहलाद दास ने इतनी समृद्धता हासिल कर ली कि वो फिर मनी लेंडिंग में चले गए। और ऐसे कर करके उन्होंने फिर काफ़ी यहाँ के जो लोकल ज़मींदार थे, लोकल ट्राइबल चीफ्स थे, उनको अपना कर्जदार बना दिया, लाइक क्रेडिटर बना दिया, क्योंकि वो लोन दे देकर। जब महंत प्रहलाद दास का निधन हुआ 1792 में, तब उनके उत्तराधिकारी और अगले मठाधीश हुए उनके चेले महंत हरिदास। अब ये मैं आपको बताऊं, ये महंत और मठ्स में एक इंटरेस्टिंग सिस्टम होता है जिसे गुरु चेला परंपरा कह सकते हैं, क्योंकि क्योंकि ये जो महंत होते हैं वो ब्रह्मचारी होते हैं तो उनके जो सक्सेसर होते हैं वो उनके डिसाइपल्स होते हैं, जिन्हें चेला कहा जाता है। तो काफ़ी समय तक इवन राजनांदगांव में भी और काफ़ी जगहों पर भी लाइक गुरु चेला गुरु चेला ऐसे ऐसे सक्सेशन होता था। तो ये जो महंत हरिदास जी जो थे वो यहाँ के you know जो जितनी भी उनके जो उनका जो एस्टेब्लिशमेंट था और बिजनेस था और क्रेडिट था वो सब महंत हरिदास जी ने संभाला। और स्लोली स्लोली उन्होंने क्या किया कि बिकॉज़ ये आ, सारी ज़मीनें नांदगांव नांदगांव और आसपास की सारी ज़मीनें क्रेडिट उनके पास गिरवी थी, तो उन्होंने उसका पोजेशन लेना शुरू किया। अब 1740s में ये वो भी समय था जब नागपुरकर भोसले, जो नागपुर का जो भोसले परिवार है, उसने छत्तीसगढ़ पर कब्जा कर लिया था। और इनफैक्ट पूरे जो ईस्टर्न रीजन है, Chhattisgarh, Mahakoshal of region of Madhya Pradesh, काफ़ी उड़ीसा का काफ़ी क्षेत्र, ये पूरा उनके अंडर था। तो ये जो महंत थे उन्होंने मराठों के साथ काफ़ी अच्छे संबंध बनाए और उससे भी आ, उनको मदद मिली कि आ, आसपास के जो डूंगर गांव और ये जो आसपास के जो राजनांदगांव के आसपास के जो परगने हैं उन पर वो अपना कंट्रोल जमा सके। तो बिकॉज नागपुरकर भोसले तो नागपुर में रहते थे, उनको ज़्यादा छत्तीसगढ़ से इंटरेस्ट नहीं था, उनको सिर्फ अपना लगान चाहिए होता था। अगर आप देखें, जैसे मैंने आपको पहले सुरगुजा के एपिसोड में या बोलनगीर या बस्तर के एपिसोड में बताया कि उनके काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट्स हुए जो लोकल रियासतें थी उनके साथ, बट वैसा कॉन्फ्लिक्ट हमें राजनांदगांव के जो महंत हैं और मराठों के बीच में देखने को नहीं मिलता है। इनफैक्ट मैं कहूँगा कि दे वर हैप्पी कोलैबोरेटर्स जो महंत थे, क्योंकि जो यहाँ के जो गोंड ट्राइबल चीफ्टन्स थे उनके खिलाफ मराठास वर एलाइज, और ये जो महंत थे वो लगान नागपुर भेजा करते थे। तो ऐसे एक म्यूचुअली कोऑर्डियल रिलेशनशिप रहा जो मराठे हैं और राजनांदगांव के बीच में। और उस समय उनका जो राजनांदगांव एक ज़मींदारी थी, it it was not a रियासत, उनका जुरिस्डिक्शनल पावर्स नहीं था, उनके लीगल पावर्स नहीं थे, जैसे एक लैंड ओनर होता है या ज़मींदार होता है तो वैसे उनका स्टेटस था। फिर आगे चल के क्या हुआ, नागपुर का स्टेटस बदलने लगा कि पहले 1818 में अंग्रेज़ आए तो जब एंग्लो मराठा वॉर हुआ, तब उनका नागपुर पर एक क्या बोलते हैं, अलायंस हुआ, एक सब्सिडरी अलायंस की जैसी एक ट्रीटी हुई। और उसके बाद 1840s में लॉर्ड डलहौजी ने नागपुर रियासत को ख़त्म कर दिया। तो जब नागपुर रियासत ख़त्म हो गई तो ये जो जितनी भी बाकी रियासतें थी छत्तीसगढ़ की, जैसे बस्तर, कांकेर या सरगुजा या उड़ीसा की ये सारी रियासतें जैसे कि सोनपुर, बोलनगीर, ये सारी अंग्रेज़ों के डायरेक्टली अंडर आ गई। जैसे मैंने आपको दरभंगा या विजयनगरम के एपिसोड्स में बताया कि अंग्रेज़ों का ना फिक्स्ड सिस्टम नहीं था। वो क्या करते थे, कभी-कभी जो रियासतें थी जैसे कि विजयनगरम या दरभंगा, उनको डाउनग्रेड करके ज़मींदारियां बना देते थे, या बाकी रियासतें थी जैसे कि बोलनगीर या सरगुजा, जो ज़मींदारियां थी उनको रियासतें बना देते थे। तो वैसे ही 1865 में जो अंग्रेज़ हैं उन्होंने राजनांदगांव को एक रियासत बना दिया और तब वहाँ के रूलर थे महंत राजा घासीदास। अब महंत राजा घासीदास का एक इंटरेस्टिंग कंट्रीब्यूशन ये है कि उन्होंने रायपुर में जो महंत घासीदास म्यूज़ियम है उसे बनवाया था। उनके टाइम पे राजनांदगांव में उन्होंने विकास करने की कोशिश की, यहाँ पे एक सिस्टम एस्टेब्लिश करने की कोशिश की। और महंत घासीदास के टाइम तक जो मैंने जिस जैसे आपको बताया गुरु चेला परंपरा चलता था, बिकॉज़ ये जो सारे महंत होते थे वो ब्रह्मचर्य में फॉलो करते थे और अपने शिष्यों को या चेलों को, चेला कहा जाता था, उनको अडॉप्ट करते थे एज द सक्सेसर. बट ये जो सिस्टम है वो महंत राजा घासीदास के टाइम से चेंज होने लगा, क्योंकि महंत राजा घासीदास की औलाद थी और उसकी वजह से एक थोड़ा सा एक सोशल कॉन्फ्लिक्ट भी यहाँ पे हुआ, बिकॉज अगर आप महंत हो तो आप शादी कैसे कर सकते हो, आपके you know you can not have children and pass on the inheritance to them. तो एक एक काफ़ी इंट्रीग्स उस टाइम यहाँ पर राजनांदगांव में हुए। राजा घासीदास के बाद उनके उत्तराधिकारी हुए बलराम दास, जिन्हें अंग्रेज़ों ने राजा बहादुर का खिताब बहाल किया था। तब तक जो राजनांदगांव है उन्हें सिर्फ महंत की उपाधि थी, बट ये हम देखते हैं कि यहाँ से एक जो रॉयल लिनिएज होता है, तो ये जो इंटरेस्टिंग टाइम है कि एक रिलीजियस एस्पेक्ट जो है कि महंत का और उनका वो कम हो रहा है और एक राज परिवार के तौर पे ये फैमिली इवॉल्व हो रही है कि महल बन रहे हैं, दासियाँ हो रही हैं और ये जो जैसे हम जो हम एसोसिएट करते हैं भारत की रियासत शान और शौकत, तो ये सब अब आ, आ रही है राजनांदगांव के राज परिवार में। बलराम दास के बाद उनके उत्तराधिकारी हुए राजा सर्वेश्वर दास। ये अर्ली ट्वेंटियथ सेंचुरी की बात है और उनके टाइम पे राजनांदगांव का बहुत विकास हुआ। यहाँ पे काफ़ी महल बनाए गए, रास्ते बनाए गए, यहाँ पे इंडस्ट्री खोली गई, बाकी जगहों से काफ़ी मर्चेंट्स यहाँ पर आकर बस गए। तो एक हमें कंटेम्प्रेरी रिकॉर्ड से ये पता चलता है कि इस समय राजनांदगांव एक बहुत ही समृद्ध और खूबसूरत शहर के तौर पर उभरा। अब ये वो भी काल था जब स्वतंत्रता संग्राम देश में चल रहा था, देश की आज़ादी के लिए काफ़ी आंदोलन हो रहे थे। तो छत्तीसगढ़ और ये जो दुर्ग जिला है और राजनांदगांव का जिला है वो भी जो भारत में हो रहा था उससे अनछुआ नहीं रहा। और ठाकुर प्यारेलाल करके एक फ्रीडम फाइटर थे, तो उनके अंडर राजनांदगांव रियासत में काफ़ी क्या बोलते हैं प्रजा आंदोलन हुए। स्वदेशी का जो मूवमेंट भारत में चला वो उन्हीं के अंडर यहाँ पे भी लोगों ने प्रोटेस्ट किया। फॉरेस्ट का सत्याग्रह 1930s में यहाँ पे हुआ, बिकॉज़ जैसे जो ये जो ट्राइबल्स हैं उनके राइट्स के लिए यहाँ पे सत्याग्रह हुए, जो लिकर शॉप्स हैं उनके पिकेटिंग हुई। तो जो हम देख सकते हैं कि जो जो राष्ट्र निर्माण के कार्य जो गांधी जी के जो फॉलोअर्स थे, जो बॉम्बे में और अहमदाबाद और बाकी जगहों पे कर रहे थे, तो उस वो वो जो हवाएं हैं वो इतनी इंटीरियर में राजनांदगांव में भी पहुंची। अब राजा सर्वेश्वर दास जो थे वो मयूरभंज की राजकुमारी के साथ ब्याहे थे और जब उनका निधन कम उम्र में ही हो गया राजा सर्वेश्वर दास का, तब गद्दी पर आए उनके बेटे महंत राजा दिग्विजय दास। अब महंत राजा दिग्विजय दास बहुत ही कम उम्र में राजनांदगांव के राजा बने और रीजेंट थी उनकी माँ जो मयूरभंज की रा, राजकुमारी थी। उसी समय 1947 में ये सारी रियासतें विलीन हुई, तब छत्तीसगढ़ की बाकी रियासतों की तरह राजनांदगांव भी सेंट्रल प्रोविंसेस में मर्ज हो गई।
अब ये जो महंत राजा दिग्विजय दास थे, उन्होंने एक्चुअली रूल तो नहीं किया बिकॉज़ स्टेट तो ख़त्म हो गई थी, बट उन्हों उनको स्पोर्ट्स का बहुत शौक था। तो ऑल इंडिया हॉकी फेडरेशन के ही was one of the founder members. Hockey के प्रमोशन के लिए उन्होंने बहुत राजनांदगांव में बहुत काम किया। दिग्विजय स्टेडियम भी है उनके नाम से यहाँ पे। नॉट ओनली दिस, उन्होंने अपना एक किला और काफ़ी जो ज़मीन थी उसे एजुकेशन के लिए दे दी गई और वहाँ पे दिग्विजय कॉलेज है which is the most prominent college of of Rajnandgaon. Unfortunately जो महंत राजा दिग्विजय दास है, उनकी बहुत ही कम उम्र में उनका निधन हो गया। उनकी उम्र हार्डली 25-26 इयर्स होगी और उनकी औलाद नहीं थी कोई, तो उसके साथ ही ये जो राजनांदगांव का जो महंत राज परिवार है वो ख़त्म हो गया। पर ये जो लेगेसी है इस परिवार की, कि यहाँ पर जो उन्होंने डेवलपमेंट का काम किया, यहाँ पे कॉलेज बनवाए, अस्पताल बनवाए, स्टेडियम्स बनवाए, तो वो भी वो वो तो आज यहाँ पे है और वो यहाँ पे जो एक हम कह सकते हैं इस राज परिवार की इतिहास की निशानियाँ हैं। तो आशा है कि राजनांदगांव रियासत का इतिहास जानने के बाद लोग राजनांदगांव जाएंगे और यहाँ के जो गौरवशाली इतिहास के जो चिन्ह हैं उन्हें ज़रूर सहराएंगे। तो ये थी कहानी राजनांदगांव रियासत की।